हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं Discrete Mathematics पर, जिसके अंतर्गत हम देख रहे हैं group theory. आज हम देखने वाले हैं binary operation की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में। इससे पहले वाली वीडियोस में हमने binary operation की क्लोजर प्रॉपर्टी पर डिस्कस किया हुआ था और साथ ही ये देखा था कि algebraic structure क्या होता है। आज हम उस सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं और आज हम देखने वाले हैं binary operation की दो प्रॉपर्टी के बारे में, एसोसिएटिव और कम्यूटेटिव। तो आइए पहले देखते हैं associative property. A binary operation asterisk on a set S is said to be associative if and only if. देखिए यहाँ पर हम एक सिंबल यूज कर रहे हैं एस्ट्रिक का और ये रिप्रेजेंट करता है किसी binary operation को। साथ ही साथ हमारे पास एक सेट है। इस सेट एस पर किसी binary operation को एसोसिएटिव तब कहा जाता है जब वह इस प्रॉपर्टी को फॉलो करे। प्रॉपर्टी क्या है? A asterisk in the bracket B asterisk C means A binary operation bracket के अंदर B binary operation C equal A binary operation B binary operation C for all A B C belongs to S. Means ये जो तीनों एलिमेंट है ये किसी सेट में बिलोंग करते हैं और इन तीनों एलिमेंट के ऊपर यदि इस तरह से प्रॉपर्टी फॉलो होती है तो ये जो प्रॉपर्टी है ये कहलाती है Associative Property. इसको एक Example के द्वारा समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई एक algebraic structure है, लेट algebraic structure यहाँ पे दिया हुआ है हमको Z plus, इसका मतलब हमारे पास एक सेट है, सेट का नाम क्या है Z, और आप जानते हैं Z का मीनिंग क्या है, सेट ऑफ इंटीजर्स, और साथ ही साथ binary operation हमको दिया हुआ है प्लस। तो अब ये देखते हैं कि यदि हमको इस तरह का एक सेट मीन्स algebraic structure दिया हुआ है तो यहाँ पर Associative Property होल्ड होती है या नहीं है। तो हम जानते हैं कि Z का मीनिंग क्या है, set of integers, that means इसमें क्या होता है इन्फिनिटी से लेकर minus three, minus two, minus one इस तरह से जीरो, वन, टू, थ्री और इन्फिनिटी, मीन्स नेगेटिव पॉजिटिव सभी नंबर इसमें होते हैं लेकिन इंटीजर्स। ओके, अब Associative Property क्या कहती है कि इस तरह से यहाँ पे फॉलो होना चाहिए। तो हम यहाँ पे तीन एलिमेंट कोई भी मान लेते हैं। लेट हमारे पास कोई तीन एलिमेंट है, माइनस थ्री, माइनस टू और एक और कोई एलिमेंट ले लेते हैं फोर, बिलोंग्स टू जेड। अब यहाँ पे किस तरह से प्रॉपर्टी दी हुई है, A asterisk B asterisk C. तो यहाँ पे हम माइनस थ्री और binary operation हमको क्या दिया हुआ है प्लस, तो यहाँ पे किसका सिंबल आएगा प्लस का, माइनस टू प्लस फोर, और राइट हैंड में क्या है माइनस थ्री प्लस यहाँ माइनस टू आएगा अब, देन प्लस में क्या चलेगा सी, सी की वैल्यू क्या है यहाँ पे फोर। इनको यदि हम सॉल्व करें तो दोनों वैल्यू यदि बराबर आती है तब इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे Associative Property होल्ड कर रही है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होगा, पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा तो कितना हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस टू और ये हो जाएगा देन माइनस वन। इसी तरह यहाँ पे देखते हैं तो पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है, माइनस थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस फाइव प्लस फोर और ये हो जाएगा माइनस वन। मीन्स ये दोनों बराबर हैं और यदि ये बराबर हैं तो ये प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है। मीन्स यदि हम जेड के किन्हीं भी तीन एलिमेंट को लेके इस तरह से सॉल्व करते हैं तो वो आपस में बराबर आएंगे और यदि ये बराबर आते हैं तो यहाँ पर Associative Property होल्ड करेगी। तब हम यहाँ पे लिख सकते हैं the algebraic structure Z plus where the binary operation binary operation of addition on Z is associative. अब देखते हैं हम second property, commutative property. Commutative property में a binary operation asterisk on the element of the set is commutative if and only if. अब यहाँ पे क्या होता है, यदि इस तरह की कोई प्रॉपर्टी है, क्या लिखा हुआ है, A binary operation B equal to B binary operation A for all A B belongs to S. Means किसी भी सेट के यदि हम दो एलिमेंट लेते हैं और दो एलिमेंट पे इस तरह से यदि हम ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं कि इनका ऑर्डर यदि हम चेंज कर रहे हैं और उसके बाद जो रिजल्ट है वो सेम आए, तब ये जो प्रॉपर्टी है वो Commutative Property कहलाती है। इसका भी Example देखते हैं। यहाँ पर हम वही Example लेते हैं, let algebraic structure Z plus. अब इस पर देख लेते हैं हम लोग, जेड क्या है हमारे पास, सेट ऑफ इंटीजर्स।
यहाँ पे कोई भी दो एलिमेंट आप ले लीजिए, लेट यहाँ पे एलिमेंट ले लेते हैं हम minus seven and six belongs to Z. अब इसका देखते हैं माइनस सिक्स प्लस सिक्स या फिर सिक्स प्लस माइनस सेवन, इनका ऑर्डर चेंज हमने कर दिया है। ऑर्डर चेंज करते हैं तब भी यहाँ पे क्या आएगा, माइनस वन आएगा, और इस तरफ देखते हैं तब भी यहाँ पे क्या आएगा, माइनस वन आएगा, मीन्स ये दोनों बराबर है। तो आप ए ऑपरेशन बी लिखें या फिर बी ऑपरेशन ए लिखें, दोनों की वैल्यू यहाँ पे सेम आती है। और यदि ये वैल्यू सेम आती है इसका मतलब इस algebraic structure के ऊपर Commutative Property होल्ड कर रही है। तब आप यहाँ पे क्या ले सकते हैं, the algebraic structure Z plus where the binary operation of addition on Z is commutative. Okay, और ये ऐसा नहीं है कि आप किन्हीं दो एलिमेंट के लिए, यहाँ पे आपने क्या देखा, for all, for all means आप किसी भी दो एलिमेंट के लिए इनको चेक करें तो ये प्रॉपर्टी होल्ड करनी चाहिए। ओके, तो दोस्तों ये होती है Commutative Property. अब हमने यहाँ पे दो प्रॉपर्टी देखी है, पहला है हमारे पास Associative Property और सेकंड है हमारे पास Commutative Property. दोनों ही प्रॉपर्टी के लिए हमने Example लिया है यहाँ पे algebraic structure Z plus का। अब आपको बताना है कि यदि हमारे पास दो algebraic structure है, मान लीजिए पहला algebraic structure आपको दिया हुआ है Z मल्टीप्लिकेशन और सेकंड आपको दिया हुआ है Z सब्ट्रैक्शन, तो इनमें से किस algebraic structure पर दोनों प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है या फिर किस पे कौन सी प्रॉपर्टी होल्ड नहीं कर रही है, ये दोनों के लिए आपको बताना है। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि यहाँ पे किस algebraic structure पर दोनों प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है और किस पर नहीं कर रही है। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.